नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhanvideos और इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन न्यू अपडेट के बारे में। इसलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, ध्यान से देखें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम इसमें बात करेंगे grade card के बारे में भी और साथ में assignment submission के बारे में भी, जो कि दिसंबर एग्ज़ाम के लिए आपको असाइनमेंट अपने सबमिट करने हैं, उनके लिए online link भी अब आना शुरू हो चुका है। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं 18 सितंबर 2020 को grade card status update किया गया है। जिन भी स्टूडेंट के असाइनमेंट स्टेटस अपडेट किया गया था उनका grade card में अब मार्क्स ऐड होना शुरू हो चुके हैं, मार्क्स लगने शुरू हो चुके हैं। जिन भी स्टूडेंट के 1 सितंबर या उससे पहले असाइनमेंट स्टेटस अपडेट हुआ था तो बहुत संभव है कि उनके मार्क्स अब ऐड हो चुके होंगे, इसलिए वो अपना grade card जरूर देखें। बाकी जो स्टूडेंट हैं जिनके 9 सितंबर को, 10 सितंबर को और 12 सितंबर को ऐड हुए थे, मार्क्स स्टेटस अपडेट हुआ था, उनको कुछ दिनों का और समय इंतजार करना होगा और जल्द ही उनके भी असाइनमेंट स्टेटस के मार्क्स grade card में अपडेट हो जाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर से आप अपना grade card चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। तो आप यहां पर देख सकते हैं assignment submission शुरू हो चुके हैं regional center Delhi 3 की तरफ से। अब उनकी तरफ से online link भी दिया गया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पर आपको अपने स्टडी सेंटर की ईमेल आईडी पर अपने असाइनमेंट्स को ऑनलाइन सबमिट करना है। फॉर्मेट वही रहेगा जो कि जून एग्जाम के लिए assignment submission का था। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी दे रखे हैं जो कि आपको देखने होंगे। Assignment have to be submitted directly at the email ID. Email ID पर आपको अपने स्टडी सेंटर की जमा करवाने हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरा पीडीएफ फॉर्मेट में हर स्टडी सेंटर का इन्होंने लिंक दिया हुआ है। आप भी अपने regional center की वेबसाइट को रेगुलरली चेक करते रहें, जल्दी आपके regional center भी इस तरीके का पीडीएफ फॉर्मेट में आपके असाइनमेंट के लिए online link प्रोवाइड करवा सकता है। तो अब आप ऑनलाइन भी सबमिट करवा सकते हैं और ऑफलाइन भी सबमिट करवा सकते हैं। लास्ट डेट इसमें 30 सितंबर 2020 लिखी हुई है, लेकिन आपके assignment submission की डेट आगे भी एक्सटेंड होगी और आप पूरे अक्टूबर में भी अपने असाइनमेंट सबमिट कर पाएंगे, क्योंकि assignment submission की डेट एक्सटेंड की जाती है। ठीक, और उसके बाद फिर यहाँ पर ये फॉर्मेट भी दे रखा है, जिस फॉर्मेट में आपको इनको सबमिट करना है। इनरोलमेंट नंबर लिखना होगा आपको, अपना name, program code, course code, study centre name, code और कॉन्टैक्ट नंबर जरूर लिखें। कॉन्टैक्ट नंबर में अपना ईमेल आईडी भी लिखें और अपना वो फ़ोन नंबर लिखें जहां पर आपसे कॉन्टैक्ट तुरंत किया जा सकता है। ठीक, तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। If any discrepancy is found in the assignment submitted, it will be returned back to the learner for correction and resubmission. यानी कि अगर कोई खामी पाई जाती है असाइनमेंट में तो आपको वापस कर दिया जाएगा, वो चाहे वो ईमेल के जरिए किया जाए या फिर आपको बता दिया जाएगा कि आप दोबारा उसको सबमिट कीजिए।
उसके बाद ए फोर पेपर पर आप सबमिट कर सकते हैं। अगर ए फोर पेपर पे नहीं है तो रजिस्टर के फेयर पेजेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साफ लिखा हुआ है कि किसी भी तरीके का ऐसा पेज जिसमें सही तरीके से आप लिख पाए उन पर आप लिखकर इनको सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि उसके बाद तो आपको स्कैन कर रहे हैं। ठीक, उसके बाद the sent report of the email by which you submit your assignment is your assignment submission receipt, no separate receipt will be provided. इसके ऊपर काफ़ी सारे स्टूडेंट ने जून एग्जाम में रीजनल सेंटर्स को मेल किया था, मुझसे भी क्वेरी की थी कि हम जब ऑनलाइन अपने असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं तो कोई भी किसी भी तरीके की उनको रिसिप्ट नहीं मिल रही है। तो इसमें इन्होंने एक बार फिर क्लैरिफाई किया है कि आपने जो ईमेल किया है उसी को ही आप रिसिप्ट मान के चलिए, आपको अलग से कोई रिसिप्ट प्रोवाइड नहीं करवाई जाएगी। You can send the course wise assignment attachment separately one by one if all assignment can not be attach together in a single email. यानी कि अगर आपको लगता है कि आपके असाइनमेंट एक साथ नहीं सबमिट हो पाएंगे तो एक एक करके ईमेल आईडी के जरिए आप भी सबमिट कर सकते हैं। ठीक, उसके बाद गूगल ड्राइव पर भी आप अपने असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं और हार्ड कॉपी आपको अपने असाइनमेंट की रखनी होगी, यानी कि अपने असाइनमेंट की जो हार्ड कॉपी है जिसमें आपने लिखा है उनको संभाल के रखें, अगर ज़रूरत पड़ती है तो आपसे वो मंगवाए जा सकते हैं दोबारा। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। असाइनमेंट सबमिशन के लिए online link अब आना शुरू हो चुका है। 30 सितंबर 2020 लास्ट डेट है। अब आप ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी सबमिट कर पाएंगे। तो अब नेक्स्ट NOTIFICATION के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट NOTIFICATION, IGNOU ने अपनी तरफ से एक नया सर्टिफिकेट प्रोग्राम लॉन्च किया है, certificate in mobile application development. इसमें चाहे आप एडमिशन ले या ना लें, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके जरिए आप अपने लिए एंड्रॉयड ऐप बना सकते हैं। एंड्रॉयड ऐप किस तरीके से बनाई जाती है उसके बारे में इसमें जानकारी दी जाएगी। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ज़रूर लें, अगर एडमिशन नहीं भी लेना चाहते हैं तो इसका ऑनलाइन मटेरियल ज़रूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपनी एंड्रॉयड ऐप खुद की बनाना चाहते हैं तो ऑनलाइन मटेरियल जो इग्नू ने प्रोवाइड करवा रहा है उसको डाउनलोड करके खुद भी इसमें कर सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छा क्षेत्र है जहाँ पर रोजगार की संभावनाएं लगातार बढ़ रही हैं। इसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सिर्फ टेन प्लस टू है, यानी कि अगर आपने ट्वेल्थ पास की है तो आप एडमिशन ले सकते हैं, या अगर आपने दसवीं पास करके दो या तीन साल का डिप्लोमा किया है तब भी। ड्यूरेशन सिर्फ छः मंथ की है, एक सेमेस्टर होगा। और टारगेट ग्रुप ऑफ लर्नर वो हैं जो कि मोबाइल ऐप बनाना चाहते हैं या मोबाइल ऐप बनाने में इंटरेस्टेड हैं। आप जैसे कि जानते हैं कि आजकल गूगल प्ले स्टोर पे छोटे से छोटे काम के लिए, बड़े से बड़े काम के लिए मोबाइल ऐप है, चाहे लूडो खेलना हो या फिर कोई बड़ा सा बड़ा काम करना हो, या पबजी की मोबाइल ऐप हो, कोई गेमिंग मोबाइल ऐप है, एजुकेशन की मोबाइल ऐप है, तो ये सारी की सारी मोबाइल ऐप्स किस तरीके से बनती है उसमें ये सिखाया जाएगा। इसलिए अगर आप इसको इस कोर्स को करना चाहते हैं तो बहुत यूज़फुल कोर्स है। अगर आप इस कोर्स को नहीं भी करना चाहते तो कम से कम इसका ऑनलाइन मटेरियल तो डाउनलोड कर ही सकते हैं। इसमें भी काफ़ी आपको जानकारी मिल जाएगी। इसमें पाइथन लैंग्वेज भी आपको सिखाई जा रही है, तो आप इसको देख सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें। इस वीडियो।